हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं Gulfam and welcome back to my channel. तो यार अपने पिछले कुछ वीडियो से मैं आपको इस कीबोर्ड के फंक्शंस के बारे में बता रहा हूँ। उसी सीरीज में आज इसके हम और एक फंक्शन के बारे में बात करें जिसका नाम है tune. तो function की को अगर हम बार बार ऐसे प्रेस करते जाए तो देखिए यहाँ पर आता है एक tune नाम का function. अभी इस पे देखिए लिखा है 445 इतना लिखा है, लास्ट में लिखा है एच जेड। ये tune इसी function की को बार बार प्रेस करते करते हम एक्सेस कर सकते हैं। आज इस वीडियो में हम सीखेंगे इस tune का क्या काम है, क्यों ये यूज़ किया जाता है और इससे क्या इफेक्ट पड़ता है हमारे इस कीबोर्ड के आवाज़ में, इसके परफॉर्मेंस में।
ये function इस keyboard Casio C T K twenty five के थर्टीन नंबर function पे आपको मिलेगा, जिसका पूरा नाम है tuning, T U N I N G, double N नहीं, सिर्फ T U N I N G tuning. और इसको शॉर्ट में tune बोला जाता है। कीबोर्ड में जो आपको स्क्रीन पे दिखता है वो सिर्फ tune ही दिखेगा, उसके आगे नंबर्स रहते हैं। वो नंबर्स फ्रिक्वेंसी के नंबर्स होते हैं, इसीलिए लास्ट में एच जेड लिखा रहता है, क्योंकि एच जेड होता है फ्रिक्वेंसी का यूनिट। ठीक, तो मेनली इस function का काम क्या होता है, इस function का यूज़ किया जाता है स्टेज प्रोग्राम पे जब ढेर सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट एक साथ बजाए जाते हैं तो जितने भी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनकी फ्रिक्वेंसी को मैच कराना होता है। जैसे पैड हो गया या कोई और कीबोर्ड बजा रहा है, जैसे कई प्रोग्राम होते हैं जहाँ पर ढेर सारे कीबोर्ड एक ही साथ बजते हैं तो सबकी फ्रिक्वेंसी ना मैच करानी पड़ती ताकि सबका साउंड जो है सिमिलर निकल के आए। नहीं तो कोई अलग म्यूजिकल स्केल पे बजा रहा है, कोई अलग म्यूजिकल स्केल पे बजा रहा है, तो सब उसमें डिफरेंट डिफरेंट हो जाता है, कुछ अच्छा साउंड नहीं निकल पाता है। इसीलिए जितने भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं सबकी frequency match कराई जाती है। तो फ्रिक्वेंसी को मैच कराने के लिए इसी function का, Tuning function का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, हमारे इस कीबोर्ड में इस Tuning function का रेंज जो होता है 415.5 से 465.9 हर्ट्ज तक होता है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक हम लोग इसको इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इंडिविजुअली प्ले करते हैं, अगर इसमें कुछ फेर बदल हो जाए, वैसे जब हम लोग नया नया function देखना शुरू करते हैं, उसको इधर उधर चेंज करना शुरू करते हैं, तो उसमें अपने आप बाय डिफ़ॉल्ट से डिसबैलेंस हो जाता है। और जब एक बार डिसबैलेंस होता है तो हम उसमें बस परेशान होने लगते हैं कि अरे यार मेरा क्या था वो याद भी नहीं आता, आपको मिलेगा भी नहीं, वो बाय डिफ़ॉल्ट होना कितने पे चाहिए था, वो खो गया तो आप खोजते रह जाएंगे यार कितने पे सेट हो गए, कितने पे सेट हो गया, आप घबराने लगेंगे। लेकिन उसमें घबराने की कोई बात नहीं, क्योंकि उसके बदलने से ना आपके पर्सनल यूज़ पे या जो आप घर पे अगर अकेले बैठ के बजाते तो उस पर आपके प्लेइंग पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आपके परफॉर्मेंस में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। मेनली इसका यूज स्टेज परफॉर्मेंस पे, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, बाय डिफ़ॉल्ट अगर आपका गड़बड़ हो गया, इधर उधर हो गया, तो उसको बाय डिफ़ॉल्ट पे सेट कर लें, नहीं तो नहीं सेट करेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। वैसे बाय डिफ़ॉल्ट इसका होता है, ठीक है, तो बाय डिफ़ॉल्ट 440.0 हर्ट्ज इसका बाय डिफ़ॉल्ट होता है। तो अगर ए इस पे सेट कर देंगे तो ए इसका नेचुरल हो गया, यानी ये परफेक्ट है।
अब इससे आप आगे भी बढ़ा सकते हैं, इससे पीछे भी बढ़ा सकते हैं, शायद उसकी आपको ज़रूरत ना पड़े अगर आप अकेले घर पे बैठ के बजाते हैं या अपने खुद के लिए बजाते हैं तो, या सीखते हैं तो इसकी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। तो किसी भाई ने पूछा था कि मेरा ये चेंज हो गया, बाय डिफ़ॉल्ट इसको कितना होना चाहिए, तो भैया आप इसको 440 पे सेट कर लीजिए, बाय डिफ़ॉल्ट इतना ही होता है ना, और अगर वैसे चेंज भी हो गया तो इससे ज़्यादा कोई इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है, ठीक। सो आई होप कि आपको मेरा पूरा वीडियो समझ में आया हो Tuning का, इसका इस्तेमाल क्या होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। अगर आपको ऐसे ही इस कीबोर्ड से रिलेटेड और फंक्शन के बारे में जानने हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।